Good morning everyone, my name is Rahul. I welcome you all in your teaching warrior family. तो सेवन ए एम पर देते हैं हम लोग टीचिंग warrior की टीम पूरी मिलकर आपको hindi grammar की क्लास, क्योंकि एक क्लास को बनाने में बहुत सारे लोगों का सहयोग चाहिए होता है। ठीक है, तो इसमें आपको स्पेशल क्या मिलता है, extra facts मिलते हैं, एडवर्टाइजमेंट नहीं मिलता है इस वीडियो के साथ। बहुत सारी वीडियो देखते हो ना, बीच बीच में ऐड आता है तो वो डिस्टर्ब करता है आप लोगों को पढ़ाई में, इसीलिए ऐड नहीं लगाया है। तो ये फ़ायदे की चीज़ है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मिलते हैं और जो है इन द कॉन्टेक्स्ट, मतलब कि क्वेश्चन के साथ ही आपको सारा टॉपिक कवर करा दिया जाता है। ठीक है, पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, आखिरी तक वीडियो देखोगे ना, बहुत कुछ नया सीख के जाओगे आज। देवनागरी लिपि का विकास किससे हुआ है? देवनागरी लिपि क्या है? hindi जो है ना हमारी, हम उसे किस में लिखते हैं? देवनागरी लिपि में। इसका विकास किससे हुआ है? ब्राह्मी लिपि से। अधिकतर 90% जो hindi की भाषा है उनका विकास किससे हुआ है? ब्राह्मी लिपि से ही हुआ है। ठीक है, इस तरीके को याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। विपरीतार्थक, विपरीतार्थक शब्द युग्म कौन सा है? तो विपरीत कौन सा है? विपरीत मतलब क्या बताना है इसका? विलोम। क्या बताना है? विलोम। ठीक है, विलोम बताना है तो लाभ और हानि, ये आ गया ना, लाभ और हानि, तो ये क्या हो जाएगा? विपरीतार्थक। ठीक है, अब एक चीज़ बताना चाहूँगा, जैसे ये देखो, ये लिख रहा है धीरे धीरे, जब भी जहाँ भी शब्द की क्या है, शब्द की पुनरुक्ति हो जाए, मतलब दो बार आ जाए कोई भी शब्द, तो वहाँ पे कौन सा समास होता है? अगर ये पूछ ले इस शब्द में कौन सा समास है, तो अव्ययीभाव। क्या लगा के आएंगे आप लोग? अव्ययीभाव। ठीक है, याद रखना। और ये लाभ, लाभ और हानि में क्या होगा? या तो लाभ या हानि, तो ये इसमें द्वंद्व समास हो जाएगा, इसे भी याद रख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तराखंड की दूसरी राजभाषा कौन सी है? ये पता क्यों पूछा जाता है? इस क्वेश्चन को पूछने के पीछे रीजन ये है कि पहला ऐसा स्टेट था जिसने संस्कृत को अपनी दूसरी राजभाषा बनाया था। ठीक है, अब ये भी बहुत आप लोगों के दिमाग में आ सकता है कि सर यूपी की दूसरी राजभाषा क्या है, तो यूपी की क्या है? उर्दू है। ठीक है, क्या है? उर्दू है। कब बनाई गई थी? 1989, इसे भी याद रखेंगे। और ये तो पहला स्टेट था उत्तराखंड संस्कृत को राजभाषा बनाने वाला। दूसरा कौन सा था? हिमाचल, इसे भी याद रखेंगे। ठीक है, और पहाड़ी रीजन में बोली जाती है गढ़वाली और कुमाऊनी, कुमाऊनी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि पहाड़ी रीजन की बोली जाने वाली कौन सी है, तो वो गढ़वाली कुमाऊनी लगाना। आंसर क्या हो जाएगा इसका? सी। ठीक है, वीडियो अच्छी लगती हो और extra facts अच्छे लगते हैं ना, प्लीज़ शेयर करना वीडियो को। साहित्य में रस का आशय क्या है? देखो रस कितने प्रकार के हैं आपके, ये 2 बजे बन रही है ना रात को, इसीलिए टाइम आप लोग देख के ये मत कहना सर 2 बजे वीडियो बना रहे हो। साहित्य में रस का आशय क्या है? रस हैं आपके 9 प्रकार के, भरत मुनि ने 8 प्रकार के रस माने। नौवां रस कौन सा है? शांत। इसका स्थायी भाव क्या है? निर्वेद। क्या है? निर्वेद। सीधे सीधे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, शांत रस का स्थायी भाव क्या है, नौवां रस क्या है, भरत मुनि ने कितने रस माने हैं, ये सब क्वेश्चन पूछे गए। तो रस का मतलब क्या है? अलौकिक आनंद मिलता है रस से। कौन सा आनंद? अलौकिक आनंद। आंसर क्या मान लेंगे आप लोग? बी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
ठीक है, पढ़ाना पसंद आता हो तो प्लीज़ लाइक कर दिया करो वीडियो को। योग रूढ़ कौन सा है इसमें? देखो ये मेरे को नया क्वेश्चन मिला, मैंने भी आज से पहले नहीं पढ़ा था ये। शब्द, शब्द के भेद ना रचना के आधार पर तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है रूढ़, दूसरा होता है यौगिक, तीसरा होता है योग रूढ़। ये होता है तीसरा वाला, ठीक है। रूढ़ में क्या आ जाएगा, जैसे क म ल, अलग अलग लिखे ना, क प्लस म प्लस ल, जिनका मतलब नहीं निकलता अलग अलग करके, उसे कहते हैं आप रूढ़। यौगिक जितने भी आपके तत्पुरुष समास के एग्जाम्पल है वो सब किसमें आएंगे? यौगिक में। जैसे आप बताओ, जैसे हो जाएगा गौशाला, राजकुमार, ये सब किसमें आएंगे? ये सब यौगिक में आएंगे। और जितने भी बहुव्रीहि समास के एग्जाम्पल हैं वो सब किसमें आएंगे? वो सब आएंगे योग रूढ़ में। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है ना वो हो जाएगा खटमल। क्या हो जाएगा? खटमल। तो ये थोड़ा सा एक अच्छा क्वेश्चन मिला मुझे, बहुत ही पसंद आया। तो आप लोग इसे ना कॉपी में नोट कर लेना, बहुत कम मिलते हैं ऐसे क्वेश्चन और आ जाते हैं पेपर में। हाथी धीरे धीरे चल रहा है, देखो मैंने ऊपर बताया था ना, जहाँ पे भी द्विरुक्ति हो जाए तो वहाँ पे कौन सा समास होगा? अव्ययीभाव समास। और इसी के साथ एक चीज़ याद रख लेना कि अगर ये पूछ ले कि इसमें संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया विशेषण इसमें से कौन सा है, तो ये हमेशा क्या होगा? क्रिया विशेषण। अब और थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं, ये इसके आगे क्या लिख रहा है? चल। चल का मतलब क्या होता है? चलना। ये चल पता है क्या है? चल है क्रिया का मूल रूप को कहते हैं धातु। तो ये क्या है? धातु। तो चलना, चलना क्या है? क्रिया। क्रिया से पहले क्या आएगा? क्रिया की जो विशेषता बताएगा वो हुआ क्रिया विशेषण। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? क्रिया विशेषण। क्रिया विशेषण आपकी चार प्रकार की होती है, स्थान, काल, रीत, परिमाण। ठीक है। और रचना के आधार पर कितने प्रकार की होती है? तीन। कौन कौन सी? मूल, यौगिक और स्थानिक। तीन प्रकार की होती है रचना के आधार पर। और रचना के आधार में ना यौगिक को बार बार पूछ लेता है, ठीक है, इतना याद रख लेना। अब ये जो विशेषण है ना, ये भी चार प्रकार का होता है, संख्यावाचक, गुणवाचक, सार्वनामिक, सार्वनामिक विशेषण और परिमाणवाचक। ठीक है, याद रखना। सर्वनाम कितने प्रकार का होता है आपका? छह प्रकार का होता है, इसे भी याद रखना। और टोटल सर्वनाम की संख्या कितनी? ग्यारह। संज्ञा उत्पत्ति के आधार पर तीन प्रकार की, अर्थ के आधार पर पांच प्रकार की, इसे भी याद रख लेना। तो मैं ना बिल्कुल ऑपरेशन कर दूं क्वेश्चन का, इस तरीके से पढ़ो। कोआ का तत्सम क्या हो? तत्सम क्या होता है? संस्कृत के शब्द जिन्हें हम ज्यों के त्यों यूज करते हैं, संस्कृत के शब्द जिन्हें ज्यों का त्यों यूज करते हैं, ज्यों के त्यों। ठीक है। तो कोआ का क्या हो जाएगा? कोआ का हो जाएगा क्या? काक। क्या हो जाएगा? काक। अब कपोत किसका है ये आप लोग बताओगे, कौन सा कपोत किसका है। अब एक चीज और बता दूं, छ त्र क्य श्र और ये आ जाए व, या इस तरीके से रेफ वाला रा, अगर इनमें से छः में से आपको कुछ भी मिल जाता है तो आप उसे हमेशा क्या लगा के आएंगे? तत्सम। अगर ये इस तरीके का चंद्रबिंदु मिल जाए तो उसे लगा के आएंगे आप तद्भव। ठीक है। या छा किस में बदल जाता है? खा में बदल जाता है। ऐसे और इस चीज़ को याद, जा किस में होता है? या में होता है, बदलता है। इन चीज़ों को थोड़ा सा याद रख लेंगे ना तो तत्सम तद्भव सब सही हो जाएंगे।
मेरे पढ़ाई हुए से ना थोड़ा सा भी आप लोगों में थोड़ा मतलब इम्प्रूवमेंट हो रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कर देंगे आप लोग। अगर बिल्कुल भी आपको लग रहा है ना एक परसेंट भी मेरे पढ़ाई हुए से आपकी हिंदी अच्छी हो रही है तो मैं आप सपोर्ट करेंगे चैनल को। मतलब रात दिन में समास बताना है। समास का विलोम क्या होता है? ब्यास। समास का विलोम क्या होता है? ब्यास। पदों की प्रधानता के आधार पर चार प्रकार के, अर्थ के आधार पर छह प्रकार के, ठीक है, याद रखेंगे। तत्पुरुष समास में किसका? कारक चिन्हों का यूज करते हैं। कितने? छह कारक चिन्ह। हिंदी में कारक चिन्हों की संख्या आठ। बहुव्रीहि समास में अन्य पद प्रधान। द्विगु समास में संख्यावाचक। द्वंद्व समास में क्या होता है? योजक चिन्ह का यूज करते हैं। और जितने भी विलोम होते हैं ना, माता पिता भाई बहन, इस तरीके से, या रात दिन, ठीक है, ये सब किसमें आते हैं? द्वंद्व समास में। आंसर क्या हो जाएगा इसका? ए। रात दिन में कौन सा समास है? द्वंद्व समास है। इसके बीच में कौन सा है चिन्ह? योजक चिन्ह। और चिन्ह कितने अपने? विराम चिन्ह कितने? बीस, ठीक है, इसे भी याद रखेंगे। उसमें से उन्नीस इंग्लिश के, एक ये पूर्ण विराम हिंदी का है, ये क्वेश्चन भी आया है, इसे भी याद रखेंगे आप, ठीक है। और प्लीज़ वीडियो को ना शेयर कर देंगे जितना हो सके। अब देखो इसमें पूछ रहा है कि ओ का निर्माण कैसे हुआ है, तो ओ किससे बनता है? देखो आ प्लस ई से क्या बनेगा? ए। क्या बनेगा? ए। अ प्लस ओ से क्या बनेगा? औ। और ये ओ से ओ कैसे बनेगा? अ प्लस ऊ से, ठीक है, याद रखेंगे, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए। सीधे याद रखने वाला क्वेश्चन थोड़ा सा। भाषा की सबसे छोटी इकाई पूछ रहा है, तो भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? सबसे छोटी इकाई है वर्ण। वर्ण दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है स्वर, एक होता है व्यंजन। स्वर क्या होते हैं? बिना किसी की सहायता से बोले जाते हैं। व्यंजन स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं। इस चीज़ को याद रखेंगे, ठीक है। और सार्थक इकाई कौन सी होती है? शब्द, ठीक है, याद रख लेंगे ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, अधूरा ज्ञान भयंकर होता है, इसमें लो-, सही लोकोक्ति बतानी है, इसका मतलब क्या होगा? तो इसका मतलब होता है नीम हकीम खतरे जान। नीम हकीम खतरे जान, क्योंकि नीम हकीम कौन से होते हैं? थोड़ा बहुत जानने वाले, उसे कहते हैं आप नीम हकीम। तो ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा इसका? डी, ठीक है। लोकोक्ति क्या होती है? पूर्ण वाक्य होती है। मुहावरे क्या होते हैं? वाक्यांश होते हैं। मुहावरे क्या होते हैं? मुहावरा पूछा जाता है, वाक्यांश होते हैं। और मुहावरा किस भाषा का शब्द है? अरबी भाषा का, ठीक है। इस चीज़ को याद रख लेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना प्लीज़। भोजपुरी किससे संबंधित है? तो भोजपुरी किससे संबंधित है? देखो पहले बताऊंगा ये, जब तक आप लोग अपना क्वेश्चन का आंसर देख लिया हो। छत्तीसगढ़ी, अवधी और बघेली। ये अवधी बघेली छत्तीसगढ़ी किसकी? पूर्वी हिंदी की बोली। किसकी? पूर्वी हिंदी की, ठीक है। बांगरू किसकी है? बांगरू है आपकी हरियाणवी की। हरियाणवी को क्या बोलते हैं? बांगरू। और ये किसमें आती है? पश्चिमी हिंदी में आती है, ठीक है। बिहारी में कौन कौन सी आती है? मैथिली, मगही और भोजपुरी। एम एम बी ऐसे याद रख लो। तो ये किसकी? बिहारी। आंसर क्या हो जाएगा इसका? ए। भोजपुरी संबंधित है बिहारी से, ठीक है, ए लगा जाना।
और एक चीज़ और बता दूँ, ठीक है, ये अर्ध, ये जो है ना छत्तीसगढ़ी, अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी, ये बताया ना पूर्वी हिंदी की बोली, और इसका विकास किससे हुआ है? अर्ध मागधी अपभ्रंश, मागधी अपभ्रंश से हुआ है इसका विकास, ये पूछा जाता है बहुत ज़्यादा। नेक्स्ट है छंद शास्त्र के प्रणेताओं ने इसमें से कितने भेद बताएं, छंद के कितने भेद बताएं? तो छंद के भेद बताएं तीन, मात्रिक, बाणिक और मुक्तक। ठीक है, आप, मैंने एक लास्ट बार आपको बताया था कि मुक्तक में कौन रचना करते हैं, जो कि अपने आई I T N है, तो उनका नाम आप बताना चाहो तो बता देना, ठीक है, कौन है मुक्तक के। और ये बताना मात्रिक कौन कौन से छंद हैं और बाणिक कौन कौन से छंद हैं। और क्लास आपको पसंद कितनी आती है ये भी बता दिया करो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में, या कोई चेंज कराना चाहते हो तो। यह अलावा व्यंजनों को क्या कहते हैं? तो देखो ये क्या है, अंतस्थ व्यंजन है। और या और वा क्या है आपके, अर्धस्वर है। क्या है, अर्धस्वर। ला क्या है आपका, पार्श्विक है। ला क्या है आपका, पार्श्विक। ला बोल के देखो, ल जो आपकी जीभ है ना उसके दोनों साइड से हवा निकल जाती है। रा क्या है, लुंठित, लुंठित या प्रकंपित, लुंठित या प्रकंपित है रा। ठीक है, स्पर्श व्यंजन कितने आपके, पांच। जितने भी पांच वर्ग होते हैं ना उसमें पांच पांच होते हैं तो पच्चीस हो जाते हैं आपके। ठीक है, उसमें कौन कौन से, श स स ह। ठीक है, याद रख लेंगे। आंसर क्या हो जाएगा इसका, आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट, नेक्स्ट है हिंदी में स्पर्श, घोष। देखो कितनी सारी चीज पूछ ली है क्वेश्चन। पहले तो ये बताओ स्पर्श कौन सा है, घोष कौन सा है, महाप्राण, ओष्ठ व्यंजन, इसमें से बताना है ऑप्शन में से कि ये सारी चीज़ें किसमें है। तो देखो मैं, मैंने कैसे निकालना चाहा, मैंने पहले देखा इसमें ओष्ठ कौन सा है। ठीक है, ये ट ठ ये क्या है, ये तो मूर्धन्य में आते हैं। ठीक है, त थ द ध न ये दंत में आते हैं। ठीक है, प फ ब भ म, तो ओष्ठ में कौन सा आएगा, भा आएगा। क्या आएगा, भा आएगा। अब देखो ये चौथे नंबर पे आता है तो महाप्राण में क्या आते हैं, दूसरा चौथा। अल्प प्राण में क्या आते हैं, अल्प प्राण में 135। ठीक है, अब घोष, घोष मतलब सघोष, तो तीसरा चौथा पांचवा, तो ऑलरेडी प फ ब भ म ये चौथा होता है, तो ये घोष भी हो गया, स्पर्श तो है ही है। ठीक है, और ये हा किस में आता है, हा आएगा आपका अ आ और ह, ये आ जाएगा आपका कंठ के अंदर, कंठ में। ठीक है, कंठ में आ जाएगा हा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, पश्चिमी हिंदी की कितनी बोलियां हैं? पश्चिमी हिंदी की बोलियां हैं आपकी पांच। देखो कन्नौजी, देखो ब्रज भाषा लिखना सीख लेना, इस तरीके से लिखते हैं ब्रज। ठीक है, बुंदेली, हरियाणवी, और बांगरू। ठीक है, याद रख लेना, पाँच है। नेक्स्ट, रेलगाड़ी शब्द बताना है, रेलगाड़ी शब्द क्या है? तो शब्द ना उत्पत्ति के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर चार प्रकार के हैं, कितने? चार। तद्भव, तत्सम, देशज, विदेशी। अब इसमें कौन सा नहीं लिखा है? तत्सम और नहीं लिखा है, ठीक है। मगर एक और होता है इसका वेराइटी संकर। संकर मतलब समझते हो, हाइब्रिड, दो चीज़ों से मिलके बना हुआ। तो दो चीज़ मतलब क्या? तो रेलगाड़ी में रेल क्या है? आपका इंग्लिश का शब्द है, गाड़ी किसका है? देशज शब्द है। तो दो भाषाओं से मिलकर बने शब्द को क्या कहते हैं? संकर शब्द। आंसर क्या हो जाएगा इसका? फाइव का डी, ठीक है, याद रखना। और देशज कौन कौन से? लोटा, पगड़ी, ये याद रख लेना। विदेशज में आपको लिख रखना है ना, तो बाल्टी याद रख लेना। बाल्टी किस भाषा का है? फारसी का है। मोजा भी फारसी का है, ठीक है। नेक्स्ट, श्री कामता प्रसाद गुरु जी ने विराम चिन्हों को किस भाषा से लिया वो मानते हैं? तो विराम देखो ऐसा हुआ कि सरकार ने कहा कामता प्रसाद गुरु जी से कि आप अपनी किताब निकालिए हिंदी की। तो इन्होंने किताब निकाली ना, तो इन्होंने माना था, जैसे मैं बताता हूँ ना आपको हर बार के उन्नीस विराम चिन्ह किसके हैं? इंग्लिश भाषा के। तो इन्होंने किसके माने होंगे? अंग्रेजी के। इस तरीके से भी निकाल सकते हो आप लोग क्वेश्चन का आंसर। देख रहे हो, टू द पॉइंट पढ़ाते हैं हम लोग आपको, और कोई फालतू की बात भी नहीं। बाकी चैनल पर जाओगे ना, पचास बार आपसे न जाने क्या क्या बातें चलती रहती हैं। अब बाकी आपके ऊपर है कि सीधे आप टू द पॉइंट पढ़ना चाहते हो या कैसे, ठीक है। तो आपके जो भी सजेशंस हो ना, तो वो comment box में दे दिया करो। दो विपरीतार्थक शब्दों के बीच कौन सा चिन्ह लगाया जाता है? विपरीत कह दे या कह दे कि ये बताने के लिए, छोड़ो अभी दिमाग में नहीं आ रहा, तो इसे कहते हैं संयोजक चिन्ह। संयोजक कह दे या योजक कह दे, ये योजक लग रहा है ना। दो विपरीत कैसे? दिन रात, तो बीच में क्या लगाते हैं? योजक चिन्ह लगाते हैं ना, तो ये योजक को ही संयोजक चिन्ह कहते हैं। आंसर क्या हो जाएगा? ए, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट, अच्छा एक चीज़ देखो इसमें, ये जो उपविराम दे रखा है, क्या दे रखा है? उपविराम। तो ये देखो इस तरीके से बनाते हैं, बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है, तो इस तरीके से लिख लो। और उपविराम को ही क्या कहते हैं? अपूर्ण विराम कहते हैं, अपूर्ण विराम। ये क्वेश्चन में आजकल बहुत जगह मैंने देखा हुआ है, इसे लिख लेना अपनी कॉपी में नोट करके, सीधे सीधे पूछ सकता है, ठीक है। देखो करपट का तत्व बताना है। करपट क्या है? देखो मैंने बताया था ऊपर रेफ वाला इस तरीके से रा उड़ जाए, रेफ वाला रा कहते हैं। रा कितने प्रकार का होता है? रा होता है आपका चार प्रकार का, ठीक है। तो ये कर ऊपर रेफ वाला उड़ रहा है, तो ये क्या है? ये तत्सम है। क्या है? तत्सम। तो इसका तत्व क्या होगा? करपट का होता है कपड़ा। क्या होता है? कपड़ा। आंसर क्या हो जाएगा? डी, ठीक है। और एक इसी से मिलता जुलता होता है कपाट। कपाट का मतलब होता है किवाड़।
कपूर का क्या होता है? कर्पूर। क्या होता है? कर्पूर। ठीक, इतना याद रख लेना। आंसर क्या हो जाएगा इसका? डी, कपड़ा हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, जानने की इच्छा रखने वाला, देखो जीने की इच्छा क्या होता है? जीने की इच्छा, इसे तो कहते हैं जिजीविषा। ठीक है, और जानने की इच्छा रखने वाले को कहते हैं जिज्ञासु। और जानने की इच्छा, केवल इतना पूछ ले, जानने की इच्छा, रखने वाला हटा दे, जानने की इच्छा क्या होती है? जिज्ञासा, और रखने वाला जिज्ञासु। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा इसका? बी। समझ में आ रहा है ना? कंफ्यूजन हो रहा है तो कमेंट में पूछ लिया करो, बहुत सारे बच्चे पूछते हैं, पर्सनली रिप्लाई करता हूँ, नहीं तो बाकी किसी चैनल पे जाके देख लेना, आपको नहीं मिल पाएगा इतना सपोर्ट। आपको पीडीएफ चाहिए, नोट्स चाहिए, कोई भी क्वेश्चन का डाउट चाहिए क्लियर करना है, क्वेरी है, या कोई नया कुछ सीखना है, कुछ भी है, बताओ तो सही एक बार, सब कुछ देने के लिए तैयार हैं। ट्वेंटी फोर सेवन आपको सपोर्ट दे रहे हैं, कोई भी कहीं भी क्वेश्चन में डाउट आए सीधे पूछो, बट प्लीज़ सपोर्ट करो थोड़ा सा। ठीक है, आज इतने ही क्वेश्चन थे, तीस क्वेश्चन समथिंग हमने किए और हमें समय लगाया है इसमें सोलह मिनट। सोलह मिनट में तीस क्वेश्चन विद एक्सप्लेनेशन हमने किए। तो प्लीज़ अगर आप लोगों को पसंद आ रहा हो तो आप लोग इसे शेयर कर देना, लाइक कर देना और बताना कि कैसी लग रही है आपको वीडियो, क्या चीज़ आपको पसंद आ रही है, क्या नहीं पसंद आ रही है, क्या और बदलाव चाहते हो। तो प्लीज़ आप लोग बताओगे ना तो हम लोग उसी तरीके से चेंज कर पाएंगे। जैसे आपने कहा था कि सर पहले आंसर मत बताया करो और पहले हमें एक बार मौका दिया करो, तो अब वो मौका दे देता हूँ जब तक मैं extra fact बता दूँ। तो आपको जैसा लगे प्लीज़ सजेशन देना आज, क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और प्लीज़ शेयर कर देना। बाकी अपना और अपनों का ख्याल रखना, ऐसे ही वीडियो देखते रहना, नोट्स बनाना अच्छे से। जय हिंद, जय भारत।